गुरू ही ब्रह्मा, गुरू ही विष्णु, गुरू देवो महिश्वरा, गुरू साक्षात परम ब्रह्मा, तस्मै स्री गुरुवे नमह, अर्थात गुरू ही ब्रह्मा है, गुरू ही विष्णु है, गुरू ही भगवान शंकर है, ऐसे गुरू को में प्रणाम करता हूँ दोस्तों क्या आप सच्छंगी हो आपने किसी गुरु से नामदान अर्थात गुरु मंत्र लिया है यदि लिया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्यपूर है इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा दोस्तों नामदान अर्थात गुरु मंत्र लेने के बाद 80% लोग ये गल्ती अवश्य करते ही है और ये गल्ती करने के बाद आपके गुरु मंत्र लेने का आपको कोई लाब नहीं मिलेगा तो दोस्तो वो गल्ती कौन सी है जो गुरू मंत्र लेने के बाद अधिकतान लोग कर रहे हैं तो कहीं आप भी तो ये गल्ती नहीं कर रहे हो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को एकदम ध्यान से देखे और आपको लगे कि आप भी ये गल्ती कर रहे हो तो आप अपनी गल्ती को सुधारे ताकि आपको गुरु मंत्र लेने का पूरा लाव मिल सके दोस्तो गुरु मंत्र लेने के बाद जो आप गलती कर रहे हो उसे मैं आपको एक उधारण के माध्यम से समझाता हूँ ताकि आपको अपनी गलती अच्छे से समझ में आ सके लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं करा है तो ऐसे ही धर्म हित समाज हित में आने वाले वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल देश धर्म समाज को सबस्क्राइब करके बेल अगरें दवाईए और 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 कावस में किलिक करिए ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले मि करता है जैसे स्कुल जाना आना फीज टाइम से भढ़ना हर नियम का बलंग करता है लेकिन स्टुडेंट सिर्फ एक काम नहीं करता वो है पढ़ाई और गुरु आगय का पलंग तो आप सोचिए स्टुडेंट अगर पढ़ाई ना करे गुरु की बात ना माने तो क्या स्कुल में एडमिसन लेकर पढ़ाई ना करे गुरु की बात ना माने तो इसकुल में एडमिसन लेने का कोई लाब नहीं है बस दोस्तो खीक इसी प्रकार कुछ लोग नामदान अर्थात गुरु मंत्र लेने के बाद ये गल्तिक कर रहे हैं दोस्तो सबसे पहले हम ये जान ले कि ह हम गुरु मंत्र लेते क्यों हों हम गुरु मंत्र लेते हैं अपने कल्यान और इश्वर की प्राप्ति के लिए और जब हम गुरु मंत्र लेने के बाद गुरु आग्या का पलंग करते हैं जीवन की हर गुरी आदत को छोड़ कर अच्छाई का मार्ग अपनाते हैं गुरु के कोशते हैं बस गुरू मंत्र लेने से गुरू के पास जाने आने से बस इतने से ही हमें गुरू मंत्र का लाब मिल जाएगा और हमारा कल्जान हो जाएगा तो मैं आपको बता दूँ आप किसी गलत फेमी में ना रहे आपको गुरू मंत्र लेने का कोई लाब नहीं मिलेगा क् कि जिस प्रकार इसकुल में इडमिशन लेने के बाद इस्टूडेंट पढ़ाई ना करे गुरू की बात ना माने तो उसे इसकुल में इडमिशन लेने का कोई लाब नहीं मिलेगा ठीक इसी प्रकार गुरू मंत्र लेने के बाद आप गुरू अग्या का पालन नहीं करते हो गुरू की बात नहीं मानते हो, मन मुखी जीवन जीते हो, तो आपका गुरू मंदर लेने का कोई लाब नहीं है। दोस्तो अगर आप भी ये गल्ती कर रहे हो आप भी गुरू आके का पलन नहीं करते हो मन मुखी जीवन जीते हो तो जल से जल आप अपनी ये गल्ती को सुधारिए ताकि आपको गुरू मंत्र लेने का पूरा लाव मिल सके दोस्तो उम्मित करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आया है तो वीडियो को लाइक करिए कमेंट करिए और इस वीडियो को आगे शेयर करिए ताकि और भी लोग जो गुरू मंत्र लेने के बाद ये गल्ती कर रहे हैं तो वो भी अपनी गल्ती को सुधार कर अपना कल्यान कर सके और इसे ही धर्मी ही तसमाजीत में आने वाले वीडियो को देखने के लिए चेनल को सस्क्राइब करके बेला के नवाईए और ओल का अप्शन पर किलिकना ना भूले ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले मिल सके धन्यवाद जये झाले वीडियो